धीरे धीरे चबाकर खाना खाने से होते हैं ये बड़े फायदे। ऐसा कहा जाता है कि भोजन को कम से कम बत्तीस बार चबाना चाहिए। मगर हम में से कितने लोग इस बात पर अमल करते हैं, यह सोचने वाली बात है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक आप जितनी तेजी से चबाएंगे, उतना ही आप अधिक खाएंगे। भोजन को धीरे धीरे चबाने से समग्र भोजन का सेवन कम करने में मदद मिलती है। भोजन को चबाने से शरीर में पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ाने में मदद मिलती है। यह भूख को दबाता है और शरीर में पोषक तत्व भी अच्छी तरह पहुंचते हैं। भोजन न चबाने या जल्दी चबाने के क्या नुकसान हैं? जब भोजन को ठीक से चबाया नहीं जाता है तो पाचन तंत्र गतिविधियों को पहचानने में विफल हो जाता है और भ्रम पैदा करता है। यह पर्याप्त एंजाइमों का उत्पादन भी नहीं कर पाता, क्योंकि उसके लिए भोजन को पूरी तरह से तोड़ा जाना चाहिए। इससे पाचन संबंधी समस्याएं भी होती हैं, जैसे सूजन, दस्त, पेट में जलन, एसिड रिफ्लक्स, कुपोषण। भोजन को अच्छे से धीरे धीरे चबाना। अपने मुंह में भोजन चबाने का सरल कार्य भोजन के बड़े कणों को छोटे कणों में तोड़ने में मदद करता है। यह अन्न प्रणाली पर तनाव को कम करने में मदद करता है और इस तरह पेट को आपके भोजन को चयापचय करने में मदद करता है। जब भोजन को अच्छी तरह से चबाया जाता है तो आप बहुत अधिक लार भी छोड़ते हैं, जिसमें पाचक एंजाइम होते हैं। जैसे ही आप इन एंजाइमों को गले और पेट में छोड़ते हैं, यह पाचन प्रक्रिया को बेहतर बनाने में मदद करता है। इतना ही नहीं, चबाने पर ध्यान केंद्रित करके यह धीमी गति से खाने और कम खाना खाने में मदद करता है। यह पाचन में भी मदद करता है और खाने के समग्र अनुभव को बढ़ाता है। जानिए इससे जुड़े एक अध्ययन में क्या सामने आया। National Centre for Biotechnology Information की एक रिपोर्ट के अनुसार 30 महिलाओं ने अलग अलग गति से भोजन किया। जो महिलाएं धीरे धीरे चबाती थीं, वे कम खाना खाती थीं और जल्दी खाने वालों की तुलना में पेट भरा हुआ महसूस करती थीं। एक अन्य अध्ययन के अनुसार जब लोग भोजन को आराम से चबाते हैं तो वे दिन में स्नैक्स कम खाते हैं। इस प्रकार अनहेल्दी स्नैक्स के सेवन में कटौती होती है। इन सब के परिणामस्वरूप आप कहीं न कहीं अपना वजन भी कम कर सकते हैं।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।